देश सेवा का व्रतलिये मानिनिय प्रधान मंत्री जी कर्तव विपत पर निरंतर बढ़ रहे हैं जन गण के मन की नई आशा है मानिनिय प्रधान मंत्री जी 125 करोड का भरोसा और गर्व है मानिनिय प्रधान मंत्री जी सालों पहले स्वामी विवेका नंद ने युवाओं का आहवान किया था देश निर्मान में भागेदार बनने के लिए और आज मानिनिय प्रधान मंत्री जी देश के पुनर निर्माण में युवाओं के उजावान विचारों और ख्रमताओं में सूरज का तेज देख रहे हैं और इसी तेज से गढ़ना चाहते हैं मानिनिय प्रधान मंत्री जी न्यू इंडिया के नए लक्षियों को हमारी उमीदों का भारत बनाने वाले मानिनी प्रधान मंत्री जी से हम सब का अनुरोध है कि क्रिपया हमें प्रेरणा दे हमारा मार्ग बैशन करें करें प्रेणों करें भारत बनाने यह जाए करें अनुरोध है कि आए करें वाले मांदी जी तरहे हमें प्रधान करें गारी जी जी जे जाए जाए मंत्री परिषद के मेरे युवा साथी से राजवर्दन सी राठोर जी अन्यमानुहाओ और बड़ी संखा में आए मेरा युवा साथियों मेरे सामने न्यू इंडिया की नई तश्वीर में देख रहा हूं देश के कोने कोने से भार्षा भुशार की विवित्ता लिए रंग बी रंग की माला रुपी माभारती के आप सभी मनकों का मैं अभिवादन करता हूं तकनिक के माध्यम से हमारे साथ देश भर से जुड़े NCC, NSS और नहरू युवा केंद्र के साथियों का भी मैं स्वागत करता हूं साथियों आप जैसे उर्जावान और जोश से भरे साथियों से मैं जब भी मिलता हूं चर्चा करता हूं तो आपकी यह उर्जा आपके जोश मेरे भीतर भी मैं अनुभाव करता हूं आप बिते दो दिन से यहाँ पर देश और समात से जुड़े महत्पण मुद्दों पर चर्चा करें हैं चर्चा की यही भावना समबात की यही प्रक्रिया देश के जनतंत्र को शसक्त करती है साथियों देश के वरतमार और भविश को लेकर आपकी सार्थक चर्चा के लिए अनेक साथियों को यहाँ पुरस्कृत करने का मज़े आउसर भी मिला है जिनका पुरस्कृत करने का मज़े आउसर मिला है वो बदाई के पात रहे ही बाकी साथियों को भी मैं बदाई दूँगा क्योंकि आपकी भागीदारी भी एक बहुत बड़ा पुरस्कार है साथियों विचारों को लोगतंत्र देश और समाच के विमर्ष से जोड़ने की हमेशा मेरी कोशिश रही है नेशनल यूद पार्लेमेंट इसी कोशिश का एक हिस्सा है मैंने एक बार मन की बात कारकम कि मैं बात करते समय इसी प्रकार की भावना को मैंने प्रकट किया था और मुझे खुशी है कि इसको सफलता के साथ मुर्थ रुप दिया गया है लेकिन मेरा इसमें आगरे रहेगा क्योंकि पहला प्रयोग था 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 अगर अच्छा होगा कि आप लोग इस पूरे कारकम की रचना उसमें क्या कमी रही और अच्छा कैसे हो सकता था विशय अच्छे कौन से हो सकते थे प्रादेशिक भासाओं का महत्वय कैसे मिल सकता था अगर सुझाव और मैं चाहूंगा कि डिपार्टमेंट जिसके लिए कोई ऑनलाइन व्यवस्था करे और सभी पार्टिसिपंट्स इस कारकम की रचना के समन में सुझाव दे करके अगर इसको और मजबुती देते हैं और नया पन इनोवेशन इनोवेटिव आइडिया देते हैं तो यह अपने आप में एक इंस्टिटूशन बन जाएगा और भविश में भी जो पार्लामेंट जाना चाहता है वो पहले सोचेगा कि इस पार्लामेंट से गुजरें वो भी अपनी प्रोफाइल में निखेगा कि मैं इमयूद पार्लामेट में इतनी बाहरा हिसा लिया इतनी मार में जो बोलने का मोह कंम ला इतने विशेपर बोला इतनी बाहरी नाम जीत कर गया इतनonne वैं पिट कर गया या तो एक तो मेरा अग्रह है कि क्योंकि इसको हम एक और वैसे भी जो लोग अब मुझे क्योंकि आप लोग अगर इस प्रकार के इस परधा में भाग ले रहें इसका मतलब कि आप अपने सिलेबस के बार भी कुछ पढ़ते हैं सिलेबस के बार कुछ सोचते हैं जो सिलेबस में बंदे हुए हो तो यहां नहीं आते हैं वो वही ठीके रहते हैं और इसके कारण साथ आप मेरा भी अध्यान करते होंगे और मुझे भरोसा है कि आप वो चीज नहीं लेते होगे जो आपको परोसी जाती होगी आप धून करके निकालते होंगे कि सही क्या है आपने देखा होगा कि मैं स्वभाव से टोकनीजम में मुझे मैंने मेरा विस्वास ही नहीं है कोई एक लंबी सोच के साथ एक के बाद एक इंटरलिंक ववस्थाई विक्सित करना यह मेरी कारिशली का हिस्सा है सब चीजे पहले नहीं बताता हूं प्रोग्रेसिव अनफोल्मेंट होता है दीरे दीरे खोलता है मेरे मन में एक बहुत बड़ा सपना है उसी का एक छोटा सा हिशा यहां शुरू हो रहा है और इसको अगर आप और आपकी भागीदारी से अगर यह ववस्था विक्सित होती है और मैं तो चाहूंगा कि हो सके इतना जल्दी इसको सरकार से भाहर निकाल दिया जाए या तो इसको सरकार से भाहर निकाल दे या इसमे से सरकार को भाहर निकाल दे बिनों भावे कहा करते थे असरकारी असरकारी समझाया असरकारी असरकारी कि इसका रूप क्या हो सकता है अगर मान लीजिए पूरे देश में सरकार कैटलिक एजन्ट हो सरकार उद्धिपक का काम करें सरकार बाउंडरी चाय करें यह सब करें इंफा सक्टर प्रवाइड करें लेकिन पूरा इनिशेटिव हर डिस्टिक में इस प्रकार के एन सी सी एन एस नहरुवाक केंद्रा कि सब मिल करके युनिवर्सिटी के जो जुनाव जीत करके आयोए लीडर्स हैं यह सब मिल करके कि यह लगारतार डिस्टिक में साल में तिन तिन चार चार बिशाओं पर बड़ी व्यापक डिबेट करें और एक माहूल बने वे यह डिबेट है ने फिर बड़े बड़े स्टेडियम में करनी पड़े डिबेट पच्छिस पिचास हजार लोग सुनने आ जाए और देखें हमारे बच्चे क्या बोल रहे हैं क्या सोच रहे हैं यह हो सकता है हो सकता है लेकिन आप करेंगा कौन है और इसलिए क्या हम इसको उस दिशा में ले जा सकते हैं ताकि यह व्यवक्सित ज्यादा विख्षित हो इसको लाप में दें दूसरा वक्तुर्त्व इस सिरफ शब्दों का सरंगार नहीं होता है वानी का आरो अहरो नहीं होता है हमारे मूँ से निकला हुआ शब्द सही जगा पर तीर की तरह जाना चाहिए हमारी बानी इंप्रेसिव हो या नहो इंस्पाइरिंग जुरूर होनी चाहिए माहत्मा गांदी शसायद बड़ा कम्मुनिकेटर पिछली स्वताब्दी में तो मुश्किल है मिलना वो कोई वक्तुर्त्व शली के धनी नहीं थे और नहीं कि उनके पहनाओं में कोई इंप्रेशन करने का कोई प्रयास था नहीं उनकी शरीर की रचना में भी कुछ आशी चीज थी आप कल्पना कर सकते ना ओरेटरी हैं ना उस प्रकार का प्रभाव शली व्यक्तित्व है लेकिन वो कौन सी तपस्या होगी कि उनका एक शब्द और उस जमाने में वाट्सप नहीं था दुनिया के कौने कौने में पहुंच जाता था यह जो कॉम्मिनिकेशन है औरेटरी दाट वन थिंग कॉम्मिनिकेशन सब्सक्राइब करें और अगर हमारे देश में गाउं में शहर में कस्पों में अगर ऐसी युवापीडी तयार होती है जो समाज के मुद्दों पर सही तरीके से सोच करके समाज को अपनी बात बताते हैं तो समाज का मन बनाने में बहुत बड़ा रोल कर सकते हैं जी और मुझे लगता है वो दिन दूर नहीं होगा कि आप लोग की तरफ से मांग आएगी कि तीन प्राइस देते हो तो कम से कम एक पूरुस्वां के लिए रिजरुशन दिया जाए इन बेटियों को लाख लाख बढ़ाई तीनों बेटियों ने मैदान मार लिया आपने देश से जुड़े में कई विश्यों पर चर्चा की है यहां दो दिन में स्वच्चता का विश्य हो समाविश्य समाज हो, फाइनसल इंक्लूजन हो, किसानों की आएगी बात हो, एन्बार्मेंट हो, खेल हो से कई विश्यों पर आप लोगों ने अपने इस चर्चा के अंदर विचान रखे हैं, इस कारकम में को जैसे सुजाव आये हैं, जिन को विस्तार देकर देश में चल रही अनेक योजनाओं को और मजबुत किया जा सकता है, और इसके लिए मैं एक दोसरा सुजाव डिपार और उसमें उनको भी कहा जाए कि आपने जो बोला था जो लिखा है, उस पर से एक उत्तम बाग के इसमें से ढूल करके आप निकालो खुद भी, खुद ही अपना एक्जामिनर, और ऑनलाइन बुकलेट प्रसिद्ध की जाए, इस विशह पर देश में 400 बच्चे बोलें, इ तो ये लोग भी तुस बुक को देखेंगे, और 400 को पढ़ेंगे, सुनेंगे, याने ये आटो पाइलोट व्यवस्तना हो जाएगी, अब मुझे बताईए सरकरने में सरकार की जुरूत पढ़ीगी क्या, बिना सरकार हो जाएगा कर नहीं हो जाएगा, वो इन्फाल सेक्ट भी उसमों लब्त हो, ताकि किसी को, उनकी स्पीच को देखना है, सुनना है, तो देख सकते हैं, एक ऐसी व्यवस्ता विक्सित की जाए, जो अपने आप में, यूद का आकरशन बने, और हो सकता है, फिर आप, जब पार्लामेंट का इजन्डा निकले, तो आप भी अपने इलाके के MP को मेल कर सकते हो, कि देखिए, इस विशे पे इन बच्चों ने अज़े कहाए, अगर आपको काम आता है तो ले लो, और मैं सच बताता हूं, कभी-कभी एकाथ कौने मैं से, एकाथ छोटे व्यक्ति की भाप, मुझ जे से लोगों को भी इतनी काम आती है, जिसके आप कलपना नहीं कर सकते जी, ये पढ़ा है, खजाना हमारे यहां, तो मेरा दूसरा एक आगर रहेगा, कि हम इसको एक ऐसा व बनाएं ताकि आगे चल करके ये अपने आप में ये उप्योगी हो, इसका लाभ होगा, ये ऐसा मंच है जो आप सभी की राव एनर्जी को एक शेप देगा, एक दिशा देगा, यहां से जो आइडियाज, जो सीख आप लेकर जाएंगे, उनसे ही कुछ नया सुरुजित जो नए भारत के आत्मा, नए भारत के नए समस्कारों का अंदर मारत दरेगा, साथ यो पार्लेमेंट जितना प्रोडक्टिव होगा, देश उतना प्रोग्रेसिव होगा, और इसलिए मैं जब यूद पार्लेमेंट में आया हूँ, हम क्या कर रहें, इसका जरा हिसाब भी देना चाहता हूँ, और देश को पता होना चाहिए, जीन एमपीज को आप जिता करके भेजते वो कर क्या रहा है, पार्नामेंट क्या कर रहे है, पूछना तो है, नवजवान ने पूछना चाहिए, देखें, 16 भी लोग साभा का उधान देता, एवरेज प्रोड़क्टिव करीटी 85 परसंट, करीब करीब 205 बील पास किये गए, और 15 भी लोग साभा की तुल्ला में, 16 भी लोग साभा ने 20 प्रतीशत काम ज्यादा किया, देकि मैं इसे संतुष नहीं हूँ, अगर मोदी है तो फिर बेज से नहीं चलता है, दोसरों होना चाहिए, अब ये लोग सभा देश की जनता ने 30 साल के बाद एक पूर्ण बहुमत वाली सरकार चुन करके भेजा, उसका नतीजा है कि ये 20 परसंट भी प्रोड़क्टिविटी बढ़ा पाए, देश के टेक्सपेर के पैसों का सही उप्योग हुआ, और समय रहते हुए देश के लिए जरुरी वहां निति नेधारन हुआ, लेकिन राजसभा में क्या हुआ, अब राजसभा तो एल्डर्स का हाउस है, तपस्वी, तेजस्वी, बयो बृद्ध, तपो बृद्ध, वो बहुत ठंडे दिमार से, अच्छे ढंग से, यह चुनकर क्या यह लोग यह है, करते दो जराजसभा को सम्झाए, यह यह नहीं है, यह हो रहा है उल्टा, राजसभा का परफॉर्मांस, अभी जो लास्ट सत्र गया, शुरब आठ परसंट, एइट परसंट, अगर प्रोड़क्टिविटी एइट परसंट यह नहीं है, कितनी बड़ी चिंता का भीशह है, आप एक काम करिए, अपने यहां जाकर के डिस्टिक में, या दो-चार डिस्टिक मिला कर गया राज का, एक बड़ा सा युवाँ इवेंट कीजिए, और आपके राज्य से, आपके राज्य से जो राज्य समा में गए है, वोग उनकी जिम्मेवारी है, आपके राज्य के हीतों को लेकर के अपके राज्य के राज्य के रुपे बड़ाईये, बड़िया माला बला पहनाईगे, अच्छे से शाल उड़ाईये, बड़िया से बड़िया चैर रखिये, फिर उनको रिक्वेश कीजिए, थोड़ा पस्टन आंसर करेंगे, और फिर कुछी है क्या गिया, जब आम मांग और ये, तभी जाकर के देश में दमाओ पैदा होगा, और ये भी लोगतंत्र है, ये अलोगतंत्र एक व्यावस्ता मैं ने बता रहा हूँ, और ये भी ने कहता हूँ, एक पार्टी के, किसी भी पार्टी के क्यों नहों, राज सभागे सब को बुलाओ, अपने राज्य के पार्टी के दूसरी शक्ति तयाव होगी, और इसलिए मैं चाहता हूँ, कि इस काम अधिगलाब करें, साथ युवां मन आकांक्षी होता है, महत्बा कांक्षी होता है, और होना भी चाहिए, और इसकी अभीवत्ती करते हुए, बसे मुझे जो बच्चियां बढ़िया- ही है, लेकिन कभी हमने पढ़ा था, तो ऐसे तुटा-फुटा जो याद रहता है, और किसी सायर ने कहा था कि, उसे गुमा है, उसे गुमा है, कि मेरी उढ़ान कुछ कम है, मुझे यकी है, कि ये आसमा कुछ कम है, और इसलिए मैं हमेज़ा कहता हूँ, कि युवाँ सपनों को आखने आंख्शाओं को रोकना नहीं चाहिए, उन्हें उन्मोक तक गगन में उरने देला चाहिए, क्योंकि वहाँ नए आडिया से, फ्रेशनेस से भरा हुआ होता है, उर्जा होती है, तेजस्विता होती है, शाप्तमेस होती है, उस पर अतीत का बोज नहीं होता, ऐसे में चुनोतियों और समस्याओं से निपटने में वह अधिक सक्षम होता है, साथियों देश की समाज की समस्याओं को सुर्जाने के लिए, आपकी जो एप्रोच है, वो न्यू इंडिया को और मजबूत करने वाली है, जैसे आज का समय तेजी से बदल रहा है, वैसे ही आज की जनरेशन भी पहले की अपेक्षा कई गुनह तेजी से सोचती हैं, काम कर रही है, यह तो आपके भी अनुभव के होगा, आपके इस परिवार में तीन साल, चार साल का भतीजा होगा, तो उसका जो दिमाग खलता होगा, आप सोते होगे, मैं तो इतना छोटा तो मिचे समझ नहीं आता था, इसको सब समझ आता है, यहन आप में और आपके भतीजे में जाद चुपट, जा पड़ाई कर, इसा ही होता होगा, और कुछ लुग यह वी कहते हैं, का आज के युःता हैं यहां नहीं है, बड़ी हड़वरी वह है, कुछ लोग यह कहते हैं, का गया यहां हुआम पाहर को रफार्श, और कुछ लोग भी बोले, लेकिन मैं मैं मानता हूँ कि ये सारी बाते हैं, लोग कुछ भी कहें, युवा है तो इस सब जरूरी है, इंग्रेडियन्स है युवा के वरना उमर भड़ी हो, दिमाग नहीं चलते लोग तो देखें हमने और यही बाते तो आपको इनोवेटी बनाती है, नएने आइडिया लाती है, आज का युवा मल्टी टास्किंग के लिए पहले से ही तया है, और इसलिए कई काम एक साथ करता है, वो एम्बिशन से भरा हुआ है, क्योंकि वो बहुत तेजी साग्य बढ़ना चाहता है, और यह नहीं तो न्यू इंडिया का अधार है, साथियों हमारी सरकार ने देश के युवाओं को सपनों को साकार करने के लिए युवाओं में आत्म विश्वात बनाने के हर संभव प्रयास किया है, हमारे इस पस्त मानना है कि युवाओं को आउसर मिलने चाहिए, आउसरों को समा सांता मिलनी चाहिए सामर्थ तो उसमें भरपूर है ही यही कारण है कि शिक्षा और सरकारी सेवाओं में सामान्य वर्क के गरीब युवा साथ्यों के लिए दस प्रतिश्चत आरक्षान का इत्यासिक फ्रक्ला हमारी सरकार में दूसरे वर्क के अधिकार में छेड़्चार किये विना एक काम किया गया इतना ही नहीं सरकार सहिश्चिक समस्तानों की सिटों में 25 प्रतिश्चत की वृद्धी भी कर रही है साथ्यों आउसरों की समानता तभी सुनुस्तीत हो जाती है जब सिस्टम से परिवारबाद भाई पते जावाद अपना पराया प्रस्ता अचार सब दूर हो और इसके लिए भी एक के बाद एक कई निर्णे लगातार किये जा रहा है चाहे वो स्पोर्ट के ख्षेत्र में ट्रेनिंग और सेलेक्शन के प्रक्रिया में पादर्स्तिता लाने की बात हो या फिर स्टार्ट अप के माध्यम से युवाओं के आईडियाज को देश के ताकत बनाने की बात हो हम एक सही दिशा में आगे बढ़ रहे है और इसका भारत तेजी के साथ आगे बढ़े स्टार्ट अप की दुनिया में इनोवेशन की दुनिया में गरीवी को समात्त करने के प्रयासों में पूरे विश्व में मिसाल कायम करे इसके लिए प्रैतना हम सभी को मिल करके करना है याद रखे मैं जिस पीडी से रहा हूँ आप जिस स्वतंत्रता के लिए मर मिटने का मौका नहीं मिला लड़ने का मौका नहीं मिला दिए हम वो लोग है जिने देश के लिए जीने का उसर मिला है और इसलिए हमें अपनी उर्जा अपनी प्रदिपा देश के लिए जीने पर देश के निर्मान पर लगानी है और इसलिए मैं आपसे आग्रह करूँगा कुछ और भी सुजाव है मेरे मन में अच्छा हुआ मैं टीचर नहीं हुआ वरना मैं होमवर्ग ज्यादा देता आप लोग यहां आये हैं देश के हरजिले से आये हैं मुझे मालूम नहीं है डॉजिस्ट्रिक व्यवस्ता क्या है लेकिन समय निकाल करके देश के सैनिकों को सवास्व करोर देश्वास्यों ने जो नेश्टनल वार मेमोरियल समर्पित किया है दो दिन पहले और आजहादी के इतने सालों के बाद पहली बार हुआ है आप समय निकाल के जुरूर वहां हुआ है जुरूर हुआ है वैसा ही दूसरा पुलिस मेमोरियल बना है वो भी आजहादी के इतने सालों के बाद पहली बार बना है उसे भी देखिए अपना सद्धाबाव व्यक्त करिए जब आप अपने एक छात्र में वापी जाएंगे तो और कुछ काम आए ना आए ये दो दिन यहां बिताए उसमें से कुछ काम आए ना आए इन दो जगा पर होकर गाएंगे मुझे विश्वास है आप उर्जा से भर कर गहर लोटेंगे प्रशने साथियों मैं आप मुझे बताएंगा एक साथ कुछ सवाल जवाबी होने वाला है आपके साथ तो ज्यादा समय मुझे लेना नहीं चाहिए लेकिन मैं एक द्वायर का पसाज द्यूएदी जी उनने जो दो पंक्तिया कही थी वो भी मैं आपको कहते कि अबरी बात समाब तो करूँगा अब उसी में आपके लिए संदेश है मेरा पूरा भाशन याद नहीं रखोगे तो चलेगा इतने उंचे उठो की इतने उंचे उठो की जितना उठा गगन है इतने उंचे उठों की जितना उठा गगन है इतने मौलिक बनों की जितना स्वयम स्रजन है दोस्तों मेरी इन सारे सपनों के लिए आपको शुब कामना है और मुझे बताएगा या कुछ लोग पुछने वाले हैं माननी पूरे देश बर से युवा यहां पर आए हुए हैं और बहुत सारे सवाल हमारे पास इनकी तरफ से आए भी हुए हैं इन में से माननी कुछ सवाल हम ले रहे हैं यहां पर दिल्ली से शशांग गुपता हैं जो कुछ पूछना चाह रहे हैं शशांग खड़ी हो जाए के लिएonden सीखने के लिए इसी विशेमें सर्फ मैं यहीं जाना चाहता हूँ कि इन सभी का हमें कैसे हरेक जिलेमें हर एक North East से लेकर interacting क्रौकश्मीर से अमूंतलश्मीर तक हर एक युवाओ को कैसी इसका लाम मिलेगा कैसे उस चीछ. और और धन्यवाद मेरा कोशन है धन्यवाद आपके बाद सही है कि कभी-कभी योजनाय तो होती है ऐसा तो नहीं है कि पहले की सरकारे कोई कुछ करती ही नहीं होगी योजनाय तो लोह ने भी बनाई होगी कुछ योजनाय आइडिया तक से मित रहती होगी कुछ योजनाय कागज पे जाती होगी कुछ योगजनाई फाइल के आगे निकलती होगी और फिर समय उसे में बिच जाता होगा है अगर हम लांस माइल डिलिवरी करते हैं एजिकूशन करते हैं तब योजनाओं का लाभ है अब आपको मानूं है कि देश ने बैंकों का राष्ट्रेकर्ण किया था जब आप लोग पैदा भी नहीं हुए थे तब हुआ था और इसलिए किया गया था कि बैंकों में गरीबों का हक मिलना चाहिए उस समय हमारे देश में फैशन थी गरीबों के नाम पर खेल खेलने की अब बैंकों के राष्ट्रण होकर के 40-45 साल हो गए लेकिन देश के गरीबों का बैंक अकॉंट खुला नहीं है अब कोई बैंक ने बैंक अकॉंट नहीं खुलना ये तो कहां नहीं था लेकिन लास्ट में डिलिवरी पर किसे ने ध्यान नहीं दिया हमने ध् अब बैंक खाता होना चाहिए यह मने त्याइक है और सुरू में हमारी दोड़ा बैंक वालों से थोड़ी परेशानी भी रही हमने यह कहां कि जीरो इमाउंट से बैंक खाता खोला है को बैंक वाला को सुरू होगा भ़़ए जिरो इमाउंट से कठीन काम होता है यह करना पुरता है और जीरो बैलेंस से बैंक अकांट खोड़े गए और आप देखिए हमारे देश के गरीबों की अमीर ही देखिए अमीरों की गरीबी तो बहुत देखी है लोग भाग जाते हैं और गरीबों की अमीरी देखिए जीरो बैलेंस से बैंक अकांट खोड़ना था लेके निन गरीब परिवारों ने बैंक का अकांट का उप्योग करते हुए सेविंग की दिस्था में गए और आज करीब करीब एक लाग करोड रुपया उन्होंने सेविंग किया है बैंक अकॉंट यह गरीबों की अमीरी है और देश गरीबों की अमीरी से ही आगे बढ़ने वाला अब यह क्यों हुआ तो लांस्ट माइड दिलिवरी से हुआ अब माली जी मर्ज बराबर देहादे कि दादा धर्माजी कारी करके गांधियन विचारक थे कभी आपको भी मोका मिले तो दादा धर्माजी दार्माजी कारी जी के किताबे पढ़ने जैसी छोटी-छोटी-छोट अचारी मिनोवाजी के प्रभाव में रहे थे उन्हों एक जेगा में लिखा है कि मेरे मुले परिवान के किसे ने भेजा कि बच्चा बढ़ा गया है अब तो ग्रेजुएट भी हो गया है तो रोजी रोटीनी मिलती है कुछ ववस्ता कीजिए तो मेरे पास मुले आया तो म बेज़ियवारी मुले गने मुले अपनी यह चुझे है पुले खखीवारी मुले तो में इन्ससानओ ग थे न्हें हैं उन्हों का जाता है Fitz दादा धर्मारी करें बड़े सठीक तरीके से इस वाफ का वड़न किया है हमारा जो कौशल विकास का प्रयास है उसके पीछे है कि परमात्माने में हाथ दिया है हुनर की जरूत होती है और जो स्कील डेवलपमेंड मिशन है उसकी एक ताकत है कि इनसान कभी भूका नहीं मर सकता जी वो अपने पैरों पर खड़ा हो सकता है आप में उस्वास उसका बढ़ जाता है तो हम देश भर में इस नेटवर्क को खड़ा कर रहे हैं अब आपने देखा होगा कि स्टार्ट प्रणाफ पहला एक जमाना था कि बड़े बाबु के बेटों को मिलो तो कहेगा मैं मैं भी बाबु बढ़ना चाहता हूं आज कल मैं देखता हूं मेरे जो अफसर हैं उनको पूचता को भी बेटा क्या करता है बोले था वो तो सरकार में आना नहीं चाहता है तो स्टार्ट में भी ब्यक्ति बैंक से पैसा ले सकता हूं और इस सरकार ने लाखो करोड इरुपिया ऐसे नवजवानों के बिरोजा करके दीआ है और चार बार बैंक से पैसा लिया इसु है है कि यह जो हम योजनाएं बना रहे हैं लास्ट माइल लिलीवरी पर बल दे करके कर रहे हैं और मुझे विस्वास है कि इन योजनाओं के तरफ अब आप कॉमन सर्विस सेंटर में जाएंगे जो करीबी देश में धाईलाग गाउं में हैं वहां पर सरकार की 400 से जादा योज सब्सक्राइशन फॉर्म है कहां जाना क्या जाना इसारा गाइडन्स है और डिजीटली अविलिबल है उसको हमने समझा दिया तो उसको पहुंच सकता है कभी सबसे बड़ी बात क्या हुई हमने देश्वासियों पर भरोसा करना तएक किया है एक सोथ थी सब को चोर बानना क्योंकि खुद में अंदर चोर बैठा था है अ और यह सब को चोर मानना मैं अ कर इसा नहीं जो कुछ लोग होंगे गलत रास्ते पर लेकिन अधिक्तम लोग इमान्दार होते इमानदारी के रास्ते पर चलने के जीते हैं ऐसे लोग होते हैं अब आप मुझे पता ही पहले आपको अगर कहीं अप्लिकेशन करना ही होती थी तो आपकी सर्टिफिकेट का जरोक्स नहीं चलता था आपको किसी मुंसिपालिटी के चुने हुए मेंबर के पास से उसको सर्टिफाइब करवारा पड़ता था यह आपको क्या होता था ना हमने क्या जरू कि वह एक कॉर्पोरेटर या तैसिल पंचात अजिगारी एक M.L.1 MP वह कौन होता है इमांदारी का सर्टिफिकर देने वाला अरे खुदी दे जो कि मैं इमांदारी से देता हूं और कर लिया मैंने इस देश का कोई भी व्यक्ति अपने सेटिफिकर सेल पाइटिस करके दे सकता है और जब फाइनल देखना होगा तो बोरिजिनल दिखा देना भई बिखार में परोश्य परिशा लेक्यों तो यह बडलाव जो है उस बडलाव से आप देखते होगे कि नीचे तक एक सकारत म उनसा गर्णीश का गवर्नांश का अ 161 डेवलोप्रbin प्लैट प्लस गुर गवर्नांस क हो बस समय पर आती हो कंड़क्टर का वहवाद ठीक रहता हो यह सोब प्रकेज अच्छा हो तब जा करके बस्टॉप का उफ्योग है तो हमारी कोशिज है कि इंटर लिंग ऑल आउट एक बड़्लाव महसूस हो अब स्वच्छ भारत अब मुझे बताईए कि टॉइलेट की चलते हैं लेकिन आप आजाना दूरा काम करो को तो नहीं चलेगा हम रहता है कि एक बार इस समस्या से मुक्त हुराए निकल पड़ो देश में नौ करो टॉइल हमारे देश में बच्चियां स्कूल इसलिए छोड़ देती थी क्योंकि तीन साल चार साल पांच साल की होते होते महसूस कर रही थी कि बच्चियों के लिए अलग टॉइलेट नहीं है अब उसी एक मानसिक बोच के अकान बच्ची पांच छे साल की पढ़ाई के बाद स्कूल में बच्चों के लिए अलग टॉइलेर तो बना हो अब कोई कह सकता है अरे भारत के प्रधान में ते काम है गया टॉइलेर बनाना उसको तो बड़ी-बड़ी बात करनी चाहिए बड़ी बात करने वाले तेरा चले गई मेरे पहले माननी महराश्र अम्रावत्ती से यहां पर आई हुई है आकांक्षा अस्तनारे इनकी भी कुछ उचसुकता है जानने के आकांक्षा सर्वप्रथम सूप्रभात माननीय प्रधान मंत्री जी मैं अकांक्षा हूं महराश्र से मेरा प्रश्न पूछने की अनुमती चाहूंगी आपसे मेरा प्रश्न यह है कि युवाओं ने जो अनुभव किया है पिछले साड़े चार वर्षों में युवाओं की स्तितिया तो आपसे मेरा प्रश्न यह है कि आपने इन स्थितियों को कैसे बदला यह स्थितियों को मैंने नि बढ़ला है देशवाश्यों ने बढ़ला है देशवाश्यों के विश्वाश्यों ने बढ़ला है अब स्वच्छता कोई मोधी जाडू लेकर के निकला है क्या देश बादी जी ने बोला है दू ठालो अब स्वच्छता कोई बादी जी ने बोला है दू ठालो क्या तक नहीं कहता है देश बदलता है देश बाद्चियों की सक्ति से देश बाद्चियों के संकल्ब से सरकार का काम है उन्हें आउसर देना, खुलापन देना और वो काम करने के दिशा में हमारी सरकार नेरंतर चल रही है धन्यवाद मारिनी आपका ही संसदीक शेत्र वारा नसी यूपी है और वहां से एक सवाल हम लेना चाहते हैं खुशी श्रिवास्तो यहां पर आई हुई है वहां से खुशी पूछे क्या पूछना है नमस्कार नमस्ते रिस्पेक्टेड प्राइम मिनिस्टर सर्थ मेरा क्वेशन यह है कि करप्शन यह एक ऐसी प्रॉब्लम थी इंडिया की जिसको सब लोग ऐसे ले रहे थे वो इतना डर चुके हैं यहां तक कि सिस्टम में लीकेज भी रुग गया है गर्फ तो होता है इस बात का पर आश्चर भी होता है इतने साल से छोटे से थे तब से देखते आ रहे हैं यह बड़ी प्रॉब्लम चार साल में कैसे सही हो गई आपसे पूछना जरूर चाहेंगे यह बात सही है कि हमारे देश हमारे हम से हमारे बाद भी जो देश आजाद हुए वो कहां से कहां पहुच गए हम अपने ही अंतर ऐसी बुराहियां पालते गए और एक के बाद नई बुराहिया लेते आते जाता है राज रोट बड़ बोला जाता है डाइबिटीस अपने हम में बुरा दिक्ता नहीं है पता नहीं सलता है लेकि एक बार डाइबिटीस हो थो हैर इस बिमारे हैं यह करप्षन एक ऐसी दिमख है जो वारी बिमारियों को ले आती थी जब तक आप करप्षन पूपि दिमक्ट से देश को मुक्त नहीं करते हैं तब तक आप और विमारियों से भी बुक्त नहीं हो सकते हैं और इसलिए काम थोड़ा कठीन है और हर को यह काम करना ही सकता है जी जिसको खुद को कुछ लेना देना नहीं है जिसको अपने लिए कुछ करना नहीं है वो जरूर इस काम को कर सकता है और इस देश पैसे करोडों लोग हैं जो नियम और कानून से जीना चाहते हैं हमने उनी को पोच्षाइद किया उसी का परणाम है अब आप देखिए हमारे देश के युवाताय कर ले कि हम कहीं पर भी शॉपिंग के लिए जाएंगे तो हम डिजिटल पेमेंट करेंगे मोबाइल एप से ही पैसे देंगे मुझे बताई साब एकाउंट से चलना शुरू हो होगा क्या है यानि हम भी अगर कॉंटिबूट करना शुरू करें और आज हुआ है आप पहले की तुलना में डबल संख्या है सत्तर साल में इंकम टैक्स देने वालों के संख्या डबल हो गई है यह मांदारी का रास्ता नहीं वाए तो क्या है तो यह संभव है और आप लो के भी हम एक सवाल लेना चाहते हैं करनाटका के तुमकुर से आयश्री रक्षित यहां पर मौजूद है कुछ आप से पूछना चाहा रहे है प्रदान मंत्री जी पहले से प्रणाव कर रहा हूं मैं एक वचन समर्पित कर रहा हूं आपके लिए आचारी है स्वर्व अनाचारी है नर्ग मतलब ही आचार तो स्वर्व कर रहा है अनाचार तो स्वर्व नहीं जा रहा है इसलिए ये साल आप साबित कर दिया पूरे विश्र को इसलिए मेरा प्रेशन ही हूँ आपके साथ में हम देश बढ़ रहा है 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 हम यूद क्या करना चाहिए आप बताएए मुझे बताना पड़ेगा का यूद को क्या करना चाहिए देखे एक छोटा सा विशेल्दा में आप देखिए कि हमारे देश में 800 मिलियन 35 से कम आयू के लोग है बेद देश को बदल सकते हैं कि कोई मुश्कित काम नहीं है अब देखे अब चुनाव आने वाले है क्या हमारा कोई नौजवान है जो बोटर लिस्ट में उसका नामी रेजिस्टर नहीं हुआ है करवाना चाहिए एक नहीं करवाना चाहिए 21 सदी में जो पैदा हुए हैं हिंदुस्तान में उनको पहली बार इस लोग सबा में बोट देने का हग मिलने वाला है और जैसे घर में बच्चा पहली बार जब स्कूल जाता है तो परिवार में बड़ा उच्छों होता है